आखिर ये सर्जरी कैसे होती है, हम इस सर्जरी को कैसे करते हैं, हम कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज आपको करवाते हैं और आप कैसे तीन महीने के अंदर आप दोबारा रनिंग और अपने गेम में जा सकते हैं। एक सवाल रहता है मेरे से कि आखिर all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing कैसे होगी और वो कैसे तीन महीने के अंदर दोबारा गेम में जा पाएंगे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इसी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि आखिर ये सर्जरी कैसे होती है, हम इस सर्जरी को कैसे करते हैं, हम कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज आपको करवाते हैं और आप कैसे तीन महीने के अंदर आप दोबारा रनिंग और अपने गेम में जा सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, ये आपकी ऊपर वाली हड्डी है जिसको हम बोलते हैं फीमर, ये नीचे वाली हड्डी है जिसको बोलते हैं टीबिया, और ये आपका पटेला है जो आगे वाला हड्डी रहती है। हमारे सभी हड्डियों के ऊपर एक कार्टिलेज की थिक लेयर रहती है जो हमारी हड्डियों में कुशनिंग का काम करती है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है ये हमारा कार्टिलेज डीजनरेट होता है, घिस जाता है। जब हम 50-60 के होते हैं तो बहुत सारे लोगों में ये जो कार्टिलेज की थिकनेस है ये ख़त्म हो जाती है और तब हम बोलते हैं कि आपको नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है। तो ये कार्टिलेज बहुत ज़रूरी है किसी भी जॉइंट के हेल्दी फंक्शनिंग के लिए। उसके बाद हमारे जॉइंट के अंदर एक ACL होता है, एक पीसीएल होता है। ये दो मेन ligament होते हैं जो हमारे जॉइंट के बीच में होते हैं और दो हमारे जॉइंट पे मेनिस्कस होते हैं। ACL, ACL का काम होता है हमारी जो नीचे वाली हड्डी है टीबिया, उसको आगे जाने से रोकना। जो पीसीएल है उसका काम होता है जो हमारी नीचे वाली टीबिया है उसको पीछे जाने से रोकना। तो जब आपका ACL टूट जाता है तो आपकी हड्डी इस तरह से लचक मारती है, क्योंकि उसका जो सपोर्ट वाला धागा है जो दोनों हड्डियों को जोड़ रहा है वो टूट गया है। इस वजह से आपको लचक आती है और धीरे-धीरे अगर आप इसका इलाज नहीं कराएंगे तो ये लचक आने की वजह से एक तो आप गेम में नहीं जा सकते, आप डेली एक्टिविटीज़ नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे लोग डांस नहीं कर पाते, रनिंग नहीं कर पाते, फुटबॉल नहीं खेल पाते, गेम नहीं खेल पाते। दूसरा, इस लचक की वजह से आपका कार्टिलेज और आपका मेनिस्कस और जो बाकी ligament होते हैं हमारे घुटने के अंदर जैसे कि एमसीएल और एलसीएल, उसका डैमेज होने लगता है। तो दो साल, चार साल, पाँच साल, दस साल के बाद हो सकता है कि आपका घुटना वैसा हो जाए जैसे कि एक बूढ़े का घुटना होता है, बिल्कुल घिसा हुआ। क्यों? क्योंकि ACL नहीं होने की वजह से जो ये फ्रिक्शन हो रहा है बार बार में, उस वजह से आपका कार्टिलेज, आपका मेनिस्कस, आपका पीसीएल और बाकी जो चीज़ें वो भी डैमेज हो गई। इसलिए इसका ऑपरेशन और ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। दूसरा कि आखिर हम all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing कैसे करते हैं। तो दोस्तों ये जो ACL है ये आप ही के हैमस्ट्रिंग के Tendon से बनाया जाता है। आपकी जो थाई की मांसपेशी है उससे हम एक हैमस्ट्रिंग का Tendon लेते हैं सिंगल, एक हैमस्ट्रिंग का Tendon लेते हैं, उससे हम आपका ACL बनाते हैं।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये channel the health care today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
अब जब हम ACL को फिक्स करते हैं बोन पे तो अलग अलग तरह के डिवाइस आते हैं। पहले हम all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing की बात करेंगे। तो इसमें ऊपर वाली हड्डी के साथ आपके ACL को एंडो बटन या टाइट रोप आरटी से फिक्स किया जाता है। इसके अंदर फाइबर वायर लगे हुए होते हैं और पीछे की तरफ एक मेटल की क्लिप होती है। इस डिवाइस से आपके ACL को ऊपर वाली हड्डी में फिक्स किया जाता है। नीचे वाली हड्डी के अंदर भी सेम यही डिवाइस लगाया जाता है, ऐसे। तो ऑल इनसाइड ACL reconstruction में एक हैमस्ट्रिंग का Tendon होता है और ऊपर और नीचे टाइट रोप आरटी या एंडो बटन डिवाइस होते हैं। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके अंदर हम fibre tape internal bracing करते हैं। एक fibre tape आपके इस बटन से लेके इस बटन तक internal bracing होती है। ये internal bracing आपके ligament को बचाती है। ये आपके ligament का में सीट बेल्ट की तरह काम करती है। जब आप गाड़ी चलाते हैं, अगर आपने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा है, आपको एक्सीडेंट हो गया तो आपको चोट लगने का खतरा रहता है। अगर सीट बेल्ट लगा रखा है तो आपको चोट नहीं लगती। उसी तरह से जब ACL के ऑपरेशन के बाद खिलाड़ी चलने लगता है, एक्सरसाइज करने लगता है, रनिंग करने लगता है, या फिर वो ACL के ऑपरेशन के दो या तीन महीने बाद या अगले दिन घिर जाए, अगर उसको मैंने प्रोटेक्ट नहीं कर रखा तो वो फेल हो जाएगा सर्जरी हमारी। ये जो ACL का सीट बेल्ट है, fibre tape internal bracing, ये हमारे ligament को प्रोटेक्ट करता है और आपके ligament को ऑपरेशन के बाद लंबा नहीं होने देता, ढीला नहीं होने देता और फेल नहीं होने देता। इसी के कारण हम आपको अगले दिन से 90 डिग्री से ज़्यादा पैर बेंड करवा सकते हैं, आपकी एक्सरसाइजेज चालू करवा सकते हैं। आप 15 दिन के अंदर लंजेस, स्क्वाट्स, इस तरह की डिफ़िकल्ट एक्सरसाइजेज करने लगते हैं। एक महीने में आप रनिंग करने लगते हैं और एक महीने में आप जॉगिंग करने लगते हैं और तीन महीने में आप back to sports and running चले जाते हैं। ये बेनिफिट है इस सर्जरी का, all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing, क्योंकि इस सर्जरी के अंदर ACL है वो आप ही के ligament, आप ही के Tendon से बना है, हैमस्ट्रिंग Tendon से। एक बार वो Tendon हमारा ligament में कन्वर्ट हो जाता है तब फ्यूचर में कोई डिफिकल्टी नहीं रहती, आपका ligament वैसे ही बन जाता है जैसे कि वो पहले था, क्योंकि ये आप ही के हैमस्ट्रिंग के Tendon, आप ही के बॉडी पार्ट से बना है। इसमें फेलियर रेट ज़ीरो के बराबर है। अब हम बात करेंगे screw वाली सर्जरी की, कि आखिर screw वाली सर्जरी क्यों मैं नहीं करता, screw वाली सर्जरी क्यों मैंने करना छोड़ दी। screw वाली सर्जरी से ही मैंने ACL सर्जरी करना सीखा था। जब मैंने ACL चालू किया था आज से 10 साल पहले, तो मैं screw वाली सर्जरी किया करता था, पर पिछले 6 साल से मैं screw वाली सर्जरी नहीं कर रहा।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये channel the health care today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि आखिर all inside ACL reconstruction screw वाली सर्जरी से कैसे डिफरेंट है। मैंने जब ACL सर्जरी करना चालू की थी आज से 10 साल पहले, तब मैंने screw वाली सर्जरी के साथ काम चालू किया था, पर मैंने screw वाली सर्जरी करना छोड़ दिया। अब मैं सिर्फ all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing करता हूँ पिछले 6 सालों से, क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड का अगर मैं डाटा उठा के देखूँ तो screw वाली सर्जरी के 30% फेलियर रेट है। इसका मतलब यह है कि अगर 100 screw वाली सर्जरी हुई है तो 30 उसमें से फेल हो जाती है। बहुत सारे पेशेंट मेरे पास दोबारा आते हैं कि हमारी screw वाली सर्जरी हुई है और अब वो फेल हो गई, डॉक्टर साहब हम क्या करें। तो मेरे पास उनको दोबारा सर्जरी ऑफर करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता। तो हम बात करते हैं कि आखिर screw वाली सर्जरी क्यों फेल हो जाती है और इसको क्यों नहीं करवाना चाहिए। तो screw वाली सर्जरी में दोस्तों आपका जो ACL है वो आप ही के हैमस्ट्रिंग Tendon से बनता है। ये मैंने हैमस्ट्रिंग Tendon से आपका ACL बना दिया। अब इसमें मुझे आपके दो हैमस्ट्रिंग के Tendon लेने पड़ते हैं, जबकि मैंने पहले बताया था कि ऑल इनसाइड में मुझे सिर्फ एक ही आपका हैमस्ट्रिंग का Tendon लेना पड़ता है। screw वाली सर्जरी में जो ऊपर वाला डिवाइस है वो सेम रहता है, उसमें फाइबर वायर लगा हुआ रहता है और ऊपर हम बटन दे देते हैं जिसको हम बोलते हैं टाइट रोप या एंडो बटन। ये डिवाइस और ऑल इनसाइड का डिवाइस सिमिलर है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। पर screw वाली सर्जरी में हम नीचे पूरा छेद करके नीचे हम बायो screw लगा देते हैं। इस तरह से आपके बायो screw नीचे लग जाता है screw वाली सर्जरी में। अब क्योंकि नीचे बायो screw लगा हुआ है, इसके अंदर मुझे इतना बड़ा छेद करना पड़ता है हड्डी के अंदर, जबकि जब मैं ऑल इनसाइड कर रहा था, क्योंकि इसमें ये सस्पेंसरी डिवाइस था तो मुझे बड़ा छोटा छेद करना पड़ रहा था। इस कारण इसमें हम fibre tape internal bracing भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर fibre tape internal bracing नहीं हो सकती screw वाली सर्जरी के साथ। तो इसके अंदर किसी भी तरह का प्रोटेक्शन नहीं है आपके ligament में। छेद बड़ा होने के कारण, दो Tendon निकालने के कारण और कोई प्रोटेक्शन नहीं होने के कारण इस नए ligament पे बहुत स्ट्रेस पड़ता है, इसलिए हम आपका पैर जल्दी नहीं मुड़वा सकते। ऑपरेशन के अगले दिन हमें 20 डिग्री पैर मुड़वाना होता है। कंप्लीट बेंडिंग आने में कम से कम डेढ़ महीने लग जाते हैं और इसमें दर्द भी काफ़ी होता है। आपको काफ़ी बार फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे फिजियोथेरेपी सेशन लेने पड़ते हैं, बहुत सारे डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेने पड़ते हैं ऑपरेशन के बाद।
दूसरा, इसमें क्योंकि कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है तो आपको जॉगिंग तीन महीने में चालू करनी होती है, जबकि ऑल इनसाइड में हम एक महीने में जॉगिंग चालू कराते हैं। इस सर्जरी में वापस बैक टू रनिंग जाने में आठ से नौ महीने लग जाते हैं, जबकि हम all inside fibre tape internal bracing में तीन महीने में वापस आप रनिंग पे जा सकते हो। ये अगर आप सर्जरी के कुछ दिनों बाद, एक महीने बाद, दो महीने बाद अगर आप घिर गए तो ये फेल होने के चांसेस होते हैं screw सर्जरी, क्योंकि यहाँ कोई प्रोटेक्शन नहीं है। इसमें स्क्रू ढीला पड़ जाता है, ligament ढीला पड़ जाता है, इस वजह से भी ये सर्जरी फेल हो जाती है। तो बैक टू गेम जाने में अगर खिलाड़ी को नौ महीने लग रहे हैं, वापस जॉब ज्वाइन करने में उसको डेढ़ से दो महीने लग रहे हैं, वो ढंग से चल भी नहीं पा रहा डेढ़ से दो महीने तक, और फेलियर के चांसेस भी ज़्यादा हैं। इसीलिए स्क्रू वाली सर्जरी से बेटर रहती है ऑल इनसाइड ACL reconstruction. बहुत सारा सवाल मेरे पास ये आता है कि ये जो fibre tape लगा हुआ है ये कहीं रिएक्शन तो नहीं करेगा मेरे नी के अंदर। तो दोस्तों, जब हम स्क्रू वाली सर्जरी करते हैं तो ये जो मटेरियल है ये फाइबर वायर है, यहाँ पे भी इसी मटेरियल का फाइबर वायर है, इसी मटेरियल का fibre tape है, तो कोई भी नए तरीके का मटेरियल हमने यूज़ नहीं किया है। दोनों के अंदर आप ही की मांसपेशी से हमने ACL बनाया है। एक बार हील होने के बाद वो बिल्कुल वैसा आता है जैसे पुराना था, पर क्योंकि इसमें fibre tape भी लगी हुई है, फ्यूचर में इसके टूटने, ढीले होने और फेल होने के चांसेस बहुत ही नेग्लिजिबल रहते हैं। तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से साइंस के एडवांसमेंट के कारण बहुत सारे खिलाड़ी अपना गेम परफॉर्मेंस लूज़ किए बिना जल्दी गेम में जा रहे हैं और इस सर्जरी का लाभ उठा रहे हैं। तो अगर आप एक एलीट खिलाड़ी हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप वापस गेम में जाएं बहुत जल्दी, आप परफॉर्मेंस लूज़ नहीं करें, आप ऑल इनसाइड ACL reconstruction के बारे में ही सोचिए, क्योंकि यही एक एकमात्र सर्जरी है जिसके अंदर failure rate near to zero है और आप तीन महीने में बैक टू गेम जा सकते हैं।